अगर आपको भी जानना है एक सेल्स ऑफिसर की जॉब रोल क्या है, साथ साथ एजुकेशन कितनी लगती है, कितनी सैलरी हमें मिल सकती है और हम किन तरीकों से अप्लाई करके एक सेल्स एग्जीक्यूटिव बन सकते हैं, सब कुछ आज के इस वीडियो में आपको पता चल जाएगा। मेरा नाम जुनैद है और स्टार्ट करते हैं हम पहली चीज़ से, जो है वर्क ऑफ सेल्स एग्जीक्यूटिव। बहुत ही आसान भाषा में समझाने की कोशिश करूंगा। पहली बार अगर तुम यहां पर आए हो तो please hit the subscribe button. पहला काम यहां पर एक सेल्स एग्जीक्यूटिव का होता है सेल्स को लेके। देखिए, प्राइवेट सेक्टर में सेल्स टीम, सेल्स का काम वैसे एक पार्टिकुलर है, वैसे एक अलग है, लेकिन प्राइवेट बैंक में ये काम सभी कर रहे होते हैं लगभग, चाहे वो मैनेजर हो, चाहे वो असिस्टेंट मैनेजर हो, चाहे वो कोई सी भी पोस्ट हो। लेकिन एक प्रॉपर सेल्स की टीम भी होती है, ठीक है। क्या चीज़ें सेल कर रहे होते हैं अगर हम ये बताने की कोशिश करें, बैंकिंग प्रोडक्ट ना बहुत सारे आज की तारीख में आ गए हैं, बहुत तरीके की पॉलिसी होती है, बहुत तरीके के अकाउंट होते हैं, जैसे करंट अकाउंट हो गया, सेविंग अकाउंट हो गया, सैलरी अकाउंट हो गया, ओडी अकाउंट हो गया। इस तरीके से ना बहुत सारे अकाउंट्स होते हैं बैंक के अंदर। हम लोग जो गाँव में रहते हैं वो ज़्यादा नहीं जानते हैं। हमें पता है कि एक हमारा मोदी जी ने खुलवाया था जनधन योजना करके, और एक अकाउंट हमारे मम्मी का है जो एस बी आई में है, और हाँ वो दो हज़ार रुपये में खुलवाया था भैया, हाँ वो सेविंग अकाउंट है। तो कहने का कॉन्सेप्ट ये है कि बहुत सारे तरीके के काम होते हैं बैंक के अंदर, चाहे वो क्रेडिट कार्ड सेल करना हो, चाहे डेबिट कार्ड सेल करना हो। अगर आपने कोई दिल्ली में अच्छा सा मेट्रो स्टेशन विजिट किया है या फिर आपने कहीं, आ, थोड़ा सा, आ, एयरपोर्ट वगैरह देखा है, तो वहाँ पर ना आपको लोग आके कहेंगे भैया क्रेडिट कार्ड ले लो, इस बैंक का ले लो, ये वाला ले लो। क्यों? तो वो बंदा क्या कर रहा होता है, वहाँ पे सेल्स निकाल रहा होता है। घुमा फिरा के आप अगर अच्छी सेल्स निकाल लेते हो तो आपकी सैलरी एक अच्छी सैलरी बन जाती है, ठीक है। क्योंकि बैंक जो चल रहा होता है वो कहाँ से चलता है? सेल्स से ही तो चलता है। क्लाइंट आप लाके दोगे बैंक को तो पैसा कमाएगा ना बैंक। तो सबसे ज़रूरी चीज़ अगर कोई है तो वो है सेल्स बैंकिंग फील्ड में। और एक सेल्समैन, एक सेल्स ऑफिसर, एक सेल्स एग्जीक्यूटिव बहुत अच्छा पैसा, अ, अर्न करता है, कमा रहा होता है। बहुत सारे लोग ना बहुत ज़्यादा पढ़ लिख लेते हैं, ठीक है, जैसे किसी ने पीएचडी कर ली या फिर कोई एमबीए कर लिया या कोई अच्छी पोस्ट ग्रेजुएशन कर ली है ना, या फिर कोई ऐसे पैसे वैसे देके कहीं से अच्छा डिप्लोमा ले लिया, भले से पढ़ाई भी की हो। लेकिन यहाँ पर एक कॉन्सेप्ट है, क्या हम अब भी सेल्स करेंगे? तो भैया पहली चीज़ ये कि सेल्स बुरी नहीं है, ठीक है, सेल्स कभी भी बुरी नहीं है। कोई बंदा अपना ज़मीर बेच के जब ऐड कर सकता है और उस ऐड की वजह से हज़ारों चीज़ें बिक सकती हैं, सेल्स करना बुरा नहीं है। सेल्स का जो, अ, प्रोफेशन है वो बहुत अच्छा है। बस दिक्कत यहाँ पर यह है कि भैया हम सेल्स करें कैसे, सेल्स हमें मिलेंगी कैसे, हमें लीड मिलेगी कैसे, हम लोगों से बात कैसे करें, हमारे अंदर तो ये बहुत डर बैठा हुआ। तो ये एक कॉन्सेप्ट है, इसके ऊपर हमने बहुत अच्छी वीडियोस बनाई है, आई बटन में लगा देंगे कैसे इसको हम हैंडल कर सकते हैं। अच्छा ठीक है भैया, सेल्स में काम क्या होता है ये तो बता दो। तो सेल्स में बहुत सारी चीज़ें बैंकिंग प्रोडक्ट होते हैं जिनको हमें सेल करना होता है। अच्छा कैसे कर सकते हैं, थोड़ा सा इसके बारे में बात कर लेते हैं। देखिए आ, मेरा एक दोस्त है, दोस्त का सब्सक्राइबर है, उसने कॉल की भैया ऐसे ऐसे मैं एक्सिस बैंक में लग गया हूँ, सैलरी इन्होंने बोल दी है मुझे बीस हज़ार रुपये, लेकिन उन्होंने बोला है हम आपको सिर्फ कॉन्टैक्ट नंबर भी नहीं, हम आपको कॉन्टैक्ट नंबर भी नहीं देंगे, हम आपको कोई किसी तरीके का डाटा नहीं देंगे, आप जाइए बाजार में लोगों से मिलिए और उनके अकाउंट ओपन करिए, आपका टारगेट है हंड्रेड ओनली। अब वो बंदा ना बहुत टेंशन में आ गया कि यार मैं एक्सिस बैंक का क्या फ़ायदा गिनूँ, क्या चीज़ें गिनवाऊँ कस्टमर को जो वो अकाउंट्स खुलवा ले, ठीक है, अकाउंट खुलवा ले, ओपन करा ले।
मैंने उसको समझाया, भाई सबसे पहले आपको डायरेक्टली जाके वहाँ पे अकाउंट नहीं खोलने होते हैं, ठीक है, एक रिलेशन बनाओ, एक ट्रस्ट बिल्ड करो वहाँ पे जाके। जब किसी के ऊपर हम ट्रस्ट कर लेते हैं तो वहाँ पर अकाउंट्स बहुत छोटी चीज़ होती है, बंदा जगह अपने नाम कर दे फिर, ठीक है। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पर ट्रस्ट को बिल्ड करना। अगर आपकी सेल्स वगैरह नहीं आ रही है तो सेल्स के ऊपर काम मत करो, चीज़ों को मत बेचो, ट्रस्ट जमाओ, कहीं ना कहीं रिलेशनशिप को बिल्ड करो। पहली टिप्स यही है। दूसरी टिप्स जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है सेल्स लाने के लिए। आपको ना आपकी प्रोडक्ट के बारे में बहुत अच्छी नॉलेज होनी चाहिए, बहुत अच्छी पकड़ होनी चाहिए कि इसके डाउनफॉल क्या है, इसके अपफॉल क्या है, ऊपर जाएंगी चीज़ें कैसी रहेंगी, नीचे जा रही हैं तो क्यों जा रही हैं, इसके बारे में एक प्रॉपर नॉलेज आपको होना चाहिए, ठीक है। तो दोस्तों ये था सेल्स के बारे में, उसका काम कैसे इंप्रूव कर सकते हैं सेल्स को। और भी इसके अलावा सेल्स में बहुत सारी चीज़ें सेल हो रही होती हैं, लेकिन बैंक के अंदर बैंकिंग प्रोडक्ट सेल हो रहे होते हैं ज़्यादातर, जैसे credit card, debit card, bank account, FD, mutual funds, इसके अलावा और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं, ठीक है। तो ये सब था। तो दोस्तों ये था काम एक सेल्स ऑफिसर का, एक सेल्स एग्जीक्यूटिव का। अब बात करते हैं एजुकेशन की। देखिए ज़्यादातर बैंकों में, चाहे एच डी एफ सी हो या आई सी आई सी आई बैंक, कोई सा भी प्राइवेट बैंक हो सकता है, ट्वेल्थ क्लास को पास करने के बाद ये बंदे कहते हैं ठीक है आ जाओ आप हमारे यहाँ पे जॉब कर लो, एज ए सेल्स एग्जीक्यूटिव लग जाओ, क्योंकि हम आपको पंद्रह हज़ार रुपये देंगे और आपने अगर हमारे मुश्किल से बीस कस्टमर भी लाके खड़े कर दिए बैंक के अंदर तो उन्हीं से हम पचास हज़ार महीना कमा लेंगे। तो पंद्रह हज़ार देने में हमें कोई इशू भी नहीं है और किसी को भी नहीं होगा, ठीक है। तो सेल्स एग्जीक्यूटिव की जो हायरिंग है ना वो हर टाइम निकली रहती है, तो टेंशन नहीं लेने का यहाँ पे हायरिंग को लेके। पहली चीज़ थी यहाँ पे ट्वेल्थ क्लास से लेके आप यहाँ पे ज्वाइन कर सकते हो बैंक को, और एक बहुत अच्छा प्रोफेशन है ये, टेंशन इस चीज़ की नहीं लेनी आपको। और हायर एजुकेशन आपने जो भी की है, चाहे आप एमबीए करके जाएं चाहे आप पीएचडी, यहाँ पे मैटर नहीं है। और कभी भी प्राइवेट सेक्टर में डिग्री मैटर नहीं करती है, मैटर करती है आपकी skills, communication skills, body language, इसके अलावा और अदर स्किल्स, ठीक है। तो अपनी स्किल्स को इंप्रूव करना बहुत जरूरी है। मैं बताऊंगा कौन कौन से स्किल्स हैं जिनके ऊपर आप काम कर सकते हैं बैंक में जाने के लिए भी। अब बात करते हैं स्किल्स की कि एक बैंक में एक सेल्स ऑफिसर लगने के लिए हमारे पास कौन कौन सी स्किल्स होनी चाहिए। तो पहली स्किल्स की बात करते हैं, वो है communication skills, good communication skills, Hindi also English. आपको ना बात करना आना बहुत जरूरी है। आप लड़कियों से बात करते हो, बहुत सारी चीज़ें करते हो, लड़कियां भी लड़कों से बात करती हैं, यार उस चीज़ से फर्क नहीं पड़ रहा है यहाँ पे। बात करना, एक रिलेशन को बिल्ड करना, यह मैटर करता है कि आपने बात की और रिलेशन बिल्ड हो गया, ठीक है। लड़का और लड़की के बीच में बात होने से रिलेशन बिल्ड नहीं होता है, वो चीज़ें कहीं ना कहीं किसी ना किसी फ़ायदे और नुकसान को देख के चल रही होती हैं। लेकिन एक कस्टमर और दुकानदार के बीच में कैसे रिलेशन को बिल्ड किया जाना चाहिए, इसके बारे में बात करना बहुत ज़रूरी है। कैसे कर सकते हैं तो ये समझने की ज़रूरत है। सबसे पहली चीज़ यहाँ पे कम्युनिकेशन स्किल्स लगेगी, क्योंकि जब आप कम्युनिकेट कर पाएंगे लोगों से तो रिलेशन भी बिल्ड हो जाएगा, और रिलेशन बिल्ड होगा तो आपकी सेल्स इंप्रूव हो जाएंगी। समझ में आ गई बात? तो ज़रूरी क्या है? कम्युनिकेशन स्किल्स। देखिए मैं ज़्यादा फोर्स नहीं करता हूँ लोगों को कि आप मेरी किताब से ही सीखो, मैं ये कहता हूँ कि सीख लो, सीखना ज़रूरी है। हमने जो उस बुक के अंदर जो उनचास रुपये की अवेलेबल है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप भी जाके चेकआउट कर सकते हैं। उस किताब के अंदर हमने सिर्फ ये समझाया है कि कम्युनिकेशन स्किल्स क्या होती है, उसका रोल क्या है हमारी लाइफ में, कैसे इंप्रूव कर सकते हैं, सिर्फ तरीका दसा है। आप उन तरीकों को सुन के, उन गाइडेंस को लेके जो फोर्टी नाइन रुपीज़ की है, बहुत अच्छी चीज़ें कर सकते हो। उनचास रुपये एक मूवी के टिकट से भी कम प्राइस है।
तो अगर आप खुद के ऊपर पढ़ाई लिखाई के ऊपर खर्चा नहीं कर सकते, चाहे आपने चार लाख की डिग्री ली हो या फिर एक लाख की या नॉर्मल आपने ग्रेजुएशन की है, कोई सेंस नहीं है फिर। तो अपने ऊपर खर्चा कर सकते हो एजुकेशन लेवल पे, ठीक है, अच्छा है, ज़रूरी है। और हाँ, आधी अधूरी जानकारी होना बहुत खतरनाक होती है। अगर आप कितना भी जानते हैं लेकिन जानते आधा अधूरा हैं, कोई सेंस नहीं है फिर उस चीज़ का। स्किल्स यहाँ पे कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत ज़रूरी है सेल्स के लिए, फील्ड वर्क के लिए। समझ में आ गई बात। दूसरी स्किल्स की हम यहाँ पे बात करते हैं वो है सेल्स की नॉलेज, सेल्स अंडरस्टैंडिंग। देखिए सेल्स में जा रहे हैं, सेल्स के बारे में अगर हमें पता ही नहीं है, हमसे वो स्किल्स हमें नहीं आती हैं, जिद्दो बहस करना, भैया बीस का लगा लो नहीं पच्चीस का लगा लो, जिसमें औरतें माहिर होती हैं, अगर आपको वो काम करना नहीं आता, नेगोशिएशन स्किल्स आपकी अच्छी नहीं है, तो फिर आप रहने दीजिए, इसको इंप्रूव करिए, ठीक है। सेल्स की स्किल को इंप्रूव करिए, मार्केटिंग स्किल्स लेकर आइए अपने अंदर। तीसरी स्किल्स की हम यहाँ पे बात करें तो वो है फाइनेंस की नॉलेज, अंडरस्टैंडिंग, ठीक है। क्रेडिट कार्ड आप बेचने जा रहे हो, आपको नहीं पता रिवॉर्ड पॉइंट क्या होते हैं, क्रेडिट कार्ड में क्रेडिट का क्या मतलब है, सिबिल स्कोर क्या होता है, कौन सा अच्छा कौन सा बुरा, कितने तक इंप्रूव कर सकते हैं, किसको क्यों कैसे क्रेडिट कार्ड दे दिया कंपनी ने, किसी को पचास हज़ार का दे रखा है, किसी को पचास लाख का दे रखा है, वाई, ये सब आपको पता होना चाहिए। कहीं ना कहीं जो अंडरस्टैंडिंग है एक फाइनेंस की, फाइनेंस की, वो आपको बहुत अच्छी होनी चाहिए। और हाँ, देश में क्या चल रहा है फाइनेंस को लेके, कौन सी मार्केट कहाँ जा रही है, अप जा रही है, डाउन जा रही है, शेयर किसका किसका क्या हो गया, कौन सा आईपीओ आ गया, ये सारी नॉलेज आपको होना भैया बहुत जरूरी है। इसके नंबर चार की बात करते हैं यहाँ पे एडवांस कंप्यूटर नॉलेज। देखिए बैंक में जा रहे हो, भले से आपको सेल्स करना है, ठीक है, आपको कंप्यूटर पर घंटा नहीं बैठना आके, लेकिन फिर भी आपको बेसिक कंप्यूटर आना बहुत जरूरी है। अगर आपको नहीं पता बेसिक कंप्यूटर क्या होता है, आई बटन में वीडियो लगा दूंगा, आप देख सकते हो। दोस्तों लास्ट स्किल की बात करें तो वो है रिलेशनशिप मैनेजमेंट। रिलेशनशिप जब तक आप बनाना नहीं सीखोगे आपकी सेल्स इंप्रूव नहीं होंगी, कुछ भी काम नहीं आप कर पाओगे बैंक के अंदर खासकर। और बैंक के क्या, किसी भी बिजनेस को रन करने के लिए एक अच्छा रिलेशन बनाना आना बहुत ज़रूरी है। यानी कि आपकी लैंग्वेज में मिठास होनी चाहिए, सामने वाला कहीं ना कहीं समझ जाए कि ये बंदा कितना मीठा बोलता है और कितना सही बोल रहा है, हमारे लिए कितना फ़ायदा। तो रिलेशन बनाना बहुत ज़रूरी है। रिलेशनशिप क्या होता है, कैसे हम इंप्रूव कर सकते हैं चीज़ों के लिए, हमने एक प्रॉपर वीडियो दिया है बटन में, आप उस वीडियो को देख के भी बहुत सारी चीज़ें सीख सकते हो। हमने अब तक तीन चीज़ें कंप्लीट कर ली हैं। नंबर एक था वर्क, सेकंड था यहाँ पे एजुकेशन और थर्ड था स्किल्स। पॉइंट नंबर चार हमारे पास है सैलरी। एक सेल्स एग्जीक्यूटिव की सैलरी कितनी होती है एवरेज की अगर हम बात करें, एक फ्रेशर सेल्स एग्जीक्यूटिव जो कमा रहा होता है वो पंद्रह हज़ार रुपये से लेकर पच्चीस तीस हज़ार रुपये तक कमा लेता है, क्योंकि ये एक टारगेट बेस्ड जॉब है। अपना टारगेट अचीव हो जाने के बाद आपको यहाँ पर मिलते हैं इंसेंटिव के साथ साथ बोनसेस, ठीक है, तो सैलरी इंप्रूव हो जाती है। अगर आपको डर लग रहा है ना कि भैया पंद्रह हज़ार रुपये हैं कैसे करेंगे, तो भैया यहाँ पर इंसेंटिव इंक्लूड होता है, अच्छी सैलरी पड़ जाती है, ठीक है। मैं अगर लास्ट की बात करूँ ना कि कितना कमा लेते हैं, तो भाई एक एक दो दो लाख रुपए तक, दो दो चार चार लाख रुपए तक सेल्स ऑफिसर निकाल रहे होते हैं बैंकिंग फील्ड में। अगर इसके अलावा हम बात करें कि भैया और कौन से फील्ड में सेल्स एग्जीक्यूटिव धमाल मचा रहे हैं, तो रियल एस्टेट में सेल्स एग्जीक्यूटिव बहुत ज़्यादा पैसा कमा रहा है, ठीक है। इसके अलावा और भी बहुत सारे ऐसे स्टेट्स हैं, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनमें बहुत पैसा कमा रहे हैं सेल्स एग्जीक्यूटिव। तो आप ना सिर्फ अगर आपको सेल्स में बहुत मज़ा आता है, लोगों से मिलने में मज़ा आता है, हैंडशेक करने में, लोगों की बातें सुनने में और उनको सुनाने में बहुत आपको मज़ा आता है, तो भैया आप बिल्कुल भी चिंता नहीं करनी आपको, सिंपल सा जाइए और ये देखिए कि पैसा किसमें ज़्यादा है। बैंकिंग फील्ड को ऐसे ज्वाइन मत करो, मेरा ये सजेशन रहेगा, क्योंकि हम काम कर रहे हैं पैसे के लिए, हमें वहाँ पे मज़ा नहीं आ रहा, हम सीख नहीं रहे हैं चीज़ों को, ठीक है। अगर सीख रहे हैं तो चलो कहीं भी सीख लो, लेकिन अगर आपको मज़ा आ रहा है वो पैसे के लिए आपको काम करना है तो फिर वहाँ काम करो जहाँ ज़्यादा पैसा मिल रहा है, ठीक है। मैं एक जगह पे काम कर रहा था, मुझे वहाँ पर पॉइंट फाइव परसेंट का इंसेंटिव मिलता था, लेकिन जो डील हो रही होती है ना दोस्तों, वो डील करोड़ों की होती थी और महीने में अगर मेरी दो डील भी निकल गई, मैं माला माल हूँ। मतलब सैलरी कितनी थी मेरी, वो बहुत छोटी चीज़ें हैं, लेकिन जो मुझे इंसेंटिव मिल रहा था वो जीरो पॉइंट फाइव का मिल रहा था, मतलब अच्छी खासी चीज़ें वहाँ पे हो रखी थी, ठीक है। मैं यहाँ पे से आपको खुल के चीज़ें नहीं बता रहा, एक इशारा दे रहा हूँ कि इतना मुझे मिल रहा था, ठीक है। तो ये ना बात समझने की है, बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि इंसेंटिव पर अगर आप चलोगे ना तो अच्छा कमा लोगे। आपने देखा होगा स्विगी वाले, जोमेटो वाले और भी इस तरीके से बहुत सारे डिलीवरी बॉय होते हैं, इनका आप कितना पे आउट समझ रहे हो, बहुत ज़्यादा थोड़ी होता है, लेकिन ये इंसेंटिव बेस्ड काम कर रहे होते हैं, सैलरी अच्छी उठा लेते हैं, बाइक का खर्चा निकाल लेते हैं, सारी चीज़ें निकल जाती हैं। क्यों? क्योंकि ये मेहनत कर रहे होते हैं, ठीक है। मेहनत तो सभी को करनी होती है ना, हम भी तो मेहनत कर रहे हैं। देखो अब यहाँ पे वीडियो बन रही है, क्या टाइम हो रहा है अभी देख सकता हूँ, लेकिन मेहनत करना और मेहनत को सही तरीके से करना बहुत ज़रूरी है। तो जब हमें काम ही करना है, पैसे के लिए काम करना है, तो फिर अच्छी जगह जाएंगे हम, ठीक है। हम करोड़ों वाली डील ही करेंगे, फिर ये सौ सौ रुपये का अकाउंट नहीं खोलेंगे हम। तो ये एक बात है, तो थोड़ा सा रिसर्च कर लेना कि हाँ कैसे किस चीज़ों को क्या करना है। तो ये थी सैलरी, इसके बारे में बात हो चुकी है। अब बात करते हैं हम यहाँ पे how to apply, यानी कि कैसे हम एक जॉब ले सकते हैं सेल्स एग्जीक्यूटिव के लिए। सबसे पहली बात, अगर आप दिल्ली में हैं या फिर आप किसी अच्छे शहर में रहते हैं जहाँ पे बहुत सारे बैंक है, प्राइवेट की मैं बात कर रहा हूँ, तो आप डायरेक्टली बैंक जा सकते हैं, विजिट कर सकते हैं सेल्स ऑफिसर के लिए। और किसी पोस्ट के लिए मैं कभी रिकमेंडेशन नहीं देता हूँ, लेकिन हाँ सेल्स के लिए आप जा सकते हो और वो ईजिली आपको जॉब दे भी सकते हैं, क्योंकि सेल्स करने में उनका कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा फायदा होता है। पहली चीज़। दूसरी चीज़, ऑनलाइन वेबसाइट पर भी जा सकते हो आप और वहाँ पर जाके भी अपलोड कर सकते हैं चीज़ों को एंड कर सकते हैं। तीसरी चीज़ है, एच डी एफ सी बैंक की ऑफिशियल वेबसाइट होती है, करियर का पेज होता है, वहाँ पर जाके आप अप्लाई करेंगे, लेकिन वहाँ पर एक अच्छा रिज्यूम लगेगा भाई। अगर आपके पास बढ़िया रिज्यूम नहीं है तो फिर आप मुझसे बनवा सकते हो, नंबर इधर आ रहा है, कॉन्टैक्ट नंबर, यहाँ पे जाइए, बात करिए और हाँ एक अच्छा प्रोफेशनल रिज्यूम आप बनवा सकते हो। कॉस्ट आएगी फिलहाल जितनी भी आएगी, अभी ट्वेंटी परसेंट ऑफ देंगे हम, जो भी फिक्स प्राइस है वैसे, लेकिन हाँ चलो ठीक है, फ्लैट ट्वेंटी परसेंट ऑफ आपको मिल जाएगा, जो भी रेट होगा। फिलहाल रेट सभी के लिए फिक्स है, फ्रेशर्स का थोड़ा कम है, एक्सपीरियंस का थोड़ा ज़्यादा है, लेकिन रेट फिक्स है। किसी के लिए ऐसा नहीं है कि छुपा हुआ है तो कुछ भी बता देंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं है, सबके लिए सेम ही रेट है। अभी फिलहाल ट्वेंटी परसेंट ऑफ कर दिया, ठीक है, आप लोगों की मोहब्बत में तो कर सकते हैं। अच्छा, आप कहते हो कि भैया ठीक है, रिज्यूम भी हो गया, सारी चीज़ें हो गई, अब क्या करें? एच डी एफ सी की ऑफिशियल वेबसाइट का करियर का पेज का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में डाल के दूंगा, वहां पे जाइए, अपने रिज्यूम को अपलोड करिए, ठीक है। अपलोड करने के बाद आपको ना ऑटोमेटिकली रिस्पॉन्स आएगा बैंक की वेबसाइट से। और हाँ, जो बंदा मुझसे ना रिज्यूम बनवाएगा उसको थोड़ा सा मैं यहाँ पे गाइडेंस करूंगा कॉल के थ्रू, उसको मैंने सारी चीज़ें बताऊंगा कि अगर आपने मुझसे रिज्यूम बनवाया है तो उसको अपलोड करने का मेथड है क्या, किस तरीके से आप उसको अपलोड करेंगे जो आपको रिस्पॉन्स आ जाए। अगर आपने मुझसे कॉल पे बात की और फिर रिज्यूम को अपलोड किया, मैं गारंटी ले सकता हूं अस्सी से नब्बे परसेंट आपकी जॉब लगने के चांसेस है। जॉब भी छोड़ो, रिस्पॉन्स आने के चांसेस रहे। दोस्तों ये थी कुछ बात सेल्स एग्जीक्यूटिव के बारे में और हमने I hope बहुत सारी चीज़ें आपको बता दी। अगर आपको लगता है कि नहीं सर ये चीज़ रह गई तो कमेंट बॉक्स आपके लिए खुला हुआ है, वहां पर आप जाकर लिख सकते हो। और हाँ, कमेंट जरूर करके जाइएगा, इंस्टेंट रिप्लाई आपको मिल जाएगा। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लेना, यहां तक आए हो please hit the subscribe button, like कर देना फॉर मोटिवेशन। फिलहाल thank you so much.